Epson L eight zero five और Epson L eight zero five zero जो printer है या Epson ka koi भी printer है तो आप कुछ दिन यूज करते हैं 3-4 महीने, तो आपके पास कुछ इस तरह का प्रॉब्लम आने लगता है। तो ये हेड का प्रॉब्लम है। तो आप printer का head kaise clean karenge, मैं आपको इस video में दो तरीके बताने वाला हूं। तो दोस्तों प्लीज़ video को पूरा देखिएगा।
तो ओपन कर लेते हैं एडोब फोटोशॉप और एक फ़ोटो को ले लेते हैं प्रिंटिंग के लिए। तो यहाँ पे हमने एक फ़ोटो को ले लिया है प्रिंटिंग के लिए। तो अब हम यहाँ पे क्लिक करते हैं प्रिंट पे और उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा प्रिंट पे और उसके बाद आपको प्रोसीड पे, फिर उसके बाद आपका जो printer है आप उसे सेलेक्ट कर ले और उसके बाद ओके पे क्लिक करें और ओके पे क्लिक करने के बाद आपको मेंटेनेंस का ऑप्शन मिलेगा तो उस पर क्लिक करें। तो यहाँ पे आपको सारे ऑप्शन अवेलेबल होंगे। तो आपको अगर headcleaning, nozzle check, तो हम यहाँ पे nozzle को चेक करेंगे तो उस पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे आपका जो printer का head है उसका nozzle अच्छी तरह से काम हो रहा है या नहीं, तो आप जब यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे शो करेगा। तो आप इस तरह से चेक कर सकते हैं। और उसके बाद आपका जो printer है head अच्छी तरह से काम नहीं करता है तो आप जब भी प्रिंट करेंगे तो वहाँ पे आपको लाइनिंग शो करेगा। तो इसे ही ठीक करने के लिए आपको अपने Epson L805 printer को head को क्लीन करना होगा। तो headcleaning पे क्लिक कीजिए और उसके बाद आपका जो head है 1-2 मिनट लगेगा क्लीनिंग होने में, तो आपको यहाँ पे वेट करना पड़ेगा। तो इस तरह से आप अपने printer का Epson l805 का जो head है उसे क्लीन कर सकते हैं। और फिर उसके बाद मैं आपको और एक तरीका बताने वाला हूँ। ये जो है हेड क्लीन हो गया। और दूसरी तरीका ये है, आपको सर्च बार में सर्च करना होगा कंट्रोल पैनल और उसके बाद डिवाइसेस एंड printer पे क्लिक करना है और फिर उसके बाद आपको अपने printer को टिक करना है और फिर उसके बाद आपको सी वाट्स प्रिंटिंग पे क्लिक करना है और उसके बाद परफॉर्मेंस पे क्लिक करना है और उसके बाद printer पे क्लिक करना है यहाँ पे और उसके बाद आपको प्रॉपर्टीज़ पे और फिर उसके बाद आपको एडवांस में और फिर उसके बाद आपको प्रिंटिंग डिफ़ॉल्ट्स में क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा। तो अब आपको यहाँ पे headcleaning में क्लिक कर देना है, तो आपका जो head है अच्छी तरह से क्लीन हो सकता है। तो आप इस दो तरीके से आपका जो printer है Epson l805 उसका head क्लीन कर सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों और एक video को लेकर के।